ये वीडियो कई चीज़ों के लिए महत्वपूर्ण होने वाली है। जैसे कई बार यमुना के प्रदूषण के बारे में क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा तो आपको ये पता होना चाहिए कि किन जिलों से उत्तर प्रदेश के यमुना होकर गुजरती है और उनकी संख्या कितनी है। तो आपको मैं बता देता हूँ कि वो ज़िले 20 हैं, 19 ज़िले नहीं हैं जिनसे यमुना जाती है। ज़िलों की संख्या 20 है। अब देखते हैं कि वो कौन से ज़िले हैं। पहले तो आप ये जानेंगे कि यमुना नदी उत्तराखंड में बंदरपूंछ चोटी से निकलती है, यमुनोत्री से, और उत्तराखंड और हिमाचल की सीमा बनाती है। ये पोंटा साहिब जो टूरिस्ट पैलेस है, धार्मिक स्थल है, यमुना नदी के तट पर है। पोंटा साहिब हिमाचल में है। अब यमुना नदी का प्रवेश जो है वो सहारनपुर जिले में है। यहाँ उत्तर में सहारनपुर में प्रवेश करती है यमुना नदी। अब ये सहारनपुर जिला है और इसकी ये पश्चिमी सीमा है। हरियाणा इधर दूसरी तरफ हरियाणा का जिला है यमुनानगर। अब हरियाणा और सहारनपुर के मध्य ये जो यमुना नदी है ये सीमा निर्धारण का कार्य करती है। नुकुड़ तहसील है या नकुड़ तहसील बोल देते हैं इसे, ये तहसील है यहाँ पर, ये बेहट तहसील है। अब नुकुड़ जो तहसील है आपकी या नकुड़ तहसील, ये यमुना नदी के ही तट पर है। आगे चलते हैं तो एक तो जिला हुआ आपका सहारनपुर यमुना नदी के तट पर, दूसरा मुजफ्फरनगर से अभी 2011 में एक जिला बनाया गया शामली। शामली यमुना नदी के तट पर स्थित है और शामली में एक जगह पड़ती है वो बड़ी चर्चित रहती है, नाम है कैराना। आप देख पा रहे होंगे ये कैराना का क्षेत्र है। कैराना यमुना नदी के तट पर है। यहीं से हाईवे गया है, नेशनल हाईवे। आप जा आगे पढ़ोगे तो ये नेशनल हाईवे है यहाँ हरियाणा वाला। इधर दूसरी तरफ ये हरियाणा, कैराना तहसील से आगे बढ़ते हैं तो यमुना नदी पहले मुजफ्फरनगर से जाती थी, लेकिन जब से शामली बना है तो मुजफ्फरनगर से यमुना नहीं जाती। ये बागपत, ये इतना जिला है बागपत का। बागपत की पश्चिमी सीमा पर यमुना, फिर आगे ये दिल्ली, दिल्ली में यमुना तो गुजरती है, लेकिन आप ध्यान से देखेंगे यहाँ गाजियाबाद, गाजियाबाद का बहुत कम क्षेत्र यहाँ पर इस जगह आप देख पा रहे होंगे, ये जो क्षेत्र है यहाँ से यमुना नदी गुजरती है इस जगह से। जो आपकी उत्तरी दिल्ली है, नॉर्थन दिल्ली, उसकी सीमा गाजियाबाद से लगी है। दूसरी तरफ आ जाते हैं तो यहाँ ये दिल्ली है। गाजियाबाद के बाद में ये गौतम बुद्ध नगर यानी नोएडा, नोएडा के जस्ट अपोजिट यहाँ फरीदाबाद है। तो हरियाणा के जिले हम बाद में देखेंगे जो यमुना नदी के तट पर हैं। आज हम ये देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के कितने जिले हैं। तो फिर ये नोएडा यानी गौतम बुद्ध नगर, नोएडा इसका जिला मुख्यालय है। आगे जो नोएडा है ये, ये यमुना नदी के तट पर है, यहाँ आप देख पा रहे होंगे। आगे चलते हैं तो एक जगह है नोएडा में ही, मतलब गौतम बुद्ध नगर में ही, जेवर। ये जेवर यमुना नदी के तट पर स्थित है, यहाँ पर नहर भी बनी हुई है। तो ये नोएडा यानी गौतम बुद्ध नगर, आगे अलीगढ़, ये जिला, यहाँ अलीगढ़ की पश्चिमी सीमा। अब ये यमुना नदी अलीगढ़ के बाद से मथुरा में अंदर की ओर प्रवेश कर जाती है, मथुरा में अंदर की तरफ। अब मथुरा में अंदर की तरफ जब ये प्रवेश करती है तो यहाँ पर छोटे-छोटे जगह पड़ती हैं, जैसे मथुरा में उत्तर की ओर जहाँ ये प्रवेश कर रही है मथुरा में, तो यहाँ पर एक जगह है शाहपुर, शाहपुर बांगर, शाहपुर बांगर। मथुरा के बीच में से लगभग यमुना नदी बहती है। मथुरा में जब आप देखोगे तो मथुरा का जो इधर वाला क्षेत्र है यमुना के, ये थोड़ा सूखा है और ये वाला जो क्षेत्र है ये थोड़ा ड्राई है, आर्द्र है। अब वो चीज़ें देखते हैं कि मथुरा में जैसे आपका, आपके एक जगह है नंदगांव, तो नंदगांव यमुना पार है इधर से इधर की तरफ, ये बरसाना, नंदगांव, ये कोसी है, यहाँ पर एक जगह है कोसी, कोसी नदी भी है एक, वो बिहार वाली अलग है। कोसी नगर एक रामपुर में भी, कोसी नदी एक रामपुर में भी है जो गंगा की सहायक है। कोसी बैराज भी है जो नेपाल में बना हुआ है, हनुमान नगर में। हनुमान नगर अलग है, गंगा नगर अलग है और हनुमानगढ़ अलग है। आगे हम ये सब चीज़ें भूगोल में देखेंगे, आगे चलते हैं। मथुरा से होते हुए ये आती है आगरा में। अब आगरा और मथुरा की यहाँ पर सीमा भी बनाती है इस जगह, आगरा और मथुरा की सीमा आप देख पा रहे होंगे बहुत ध्यान से।
आपको देखना है, आगरा और मथुरा की ये वाली सीमा बना रही है यमुना नदी पर। हाथरस में यमुना नदी नहीं है, जबकि हाथरस की सीमा मथुरा से लगती है। आगरा मंडल में ही आता है हाथरस भी, लेकिन हाथरस में यमुना नदी नहीं है, मथुरा और आगरा। ठीक, आगे चलते हैं। आगरा में प्रवेश करते हुए आगरा में ये सब जितना भी क्षेत्र है आपका, ये आगरा का, इसमें अंतर प्रवेश करती है और फिर आ जाती है ये फिरोजाबाद में। फिरोजाबाद में और आगरा में दोनों में एक दूसरे में ये सीमा निर्धारण का कार्य कर रही है, ये सीमा बनाती है यहाँ पर इस क्षेत्र में। आगे चलते हैं, ये है इटावा। इटावा के क्षेत्र में जब प्रवेश करती है तो अंदर इटावा के है, मध्य प्रदेश में नहीं है यमुना, याद रखेंगे, मध्य प्रदेश में यमुना नहीं है। हाँ, इसकी सहायक नदियां बहुत हैं, जैसे चंबल है, सिंध है, बेतवा है। इटावा में प्रवेश करते हुए फिर ये औरैया, ये औरैया के क्षेत्र में, और इधर से ये चंबल नदी आके मिल जाती है मुरादगंज के पास औरैया में। अब औरैया में जब ये प्रवेश करती है तो ये पूरा आपका नीचे की तरफ ये पठार है और ऊपर ये मैदान है। औरैया, औरैया के बाद में ये कानपुर देहात, अकबरपुर इसका जिला मुख्यालय है, अकबरपुर, याद रखेंगे। अब कानपुर देहात की दक्षिणी सीमा से होते हुए कानपुर और नीचे आप देखोगे तो ये जालौन, क्योंकि जब कानपुर और जालौन की सीमा बनाती है तो जालौन से भी प्रभावित है, ये चीज आपको याद रखनी है। कानपुर जालौन, ये कानपुर नगर है, कानपुर नगर, कानपुर नगर के दक्षिणी क्षेत्र से प्रभावित होती है। ये हमीरपुर, हमीरपुर और कानपुर की सीमा बनाती है। इधर से ये जो नदी आ रही है ये बेतवा है, बेतवा नदी हमीरपुर में यमुना नदी से मिल जाती है यहाँ। आगे चलते हैं, ये फतेहपुर, फतेहपुर और हमीरपुर का बॉर्डर बना रही है, फतेहपुर और बांदा जिले का, ये जिला बांदा है, बांदा जिले और फतेहपुर की सीमा बनाती है। फतेहपुर और बांदा से होते हुए जब आगे बहती है तो नीचे से एक नदी आती है, इसका नाम है कर्णवती या केन नदी। तो बांदा जिले में यहीं पर इसी जगह यमुना नदी से केन नदी आकर मिलती है, दाएं ओर से, राइट ओर से, राइट साइड से। अब बांदा से आगे प्रवाहित होते हुए फतेहपुर बांदा की सीमा बनाते हुए जब आगे बढ़ती है तो यहां पर आपको जगह मिलेगी आपको चित्रकूट। चित्रकूट में यमुना नदी है, ये वाली यमुना नदी।
चित्रकूट की सीमा और फतेहपुर की सीमा दोनों की सीमा निर्धारित करती है यमुना। फिर आगे कौशाम्बी, कौशाम्बी और चित्रकूट की सीमा बनाती है। फिर कौशाम्बी से आगे चित्रकूट की सीमा बनाते हुए ये प्रयागराज, प्रयागराज और कौशाम्बी की सीमा बनाती है। अब टोटल जिले देखते हैं कि कितने हैं, यहीं से देख लेते हैं। प्रयागराज, कौशाम्बी एक, दो, तीन चित्रकूट, चार बांदा, छह फतेहपुर, सात हमीरपुर, हमीरपुर के ऊपर ये आठ कानपुर नगर, नौ कानपुर देहात, दस जालौन, ग्यारह औरैया, बारह इटावा, तेरह आगरा, चौदह मथुरा। इसके बाद में मथुरा के बाद में अगर आप देखोगे तो ऊपर की ओर ये अलीगढ़, यहाँ पर पंद्रह, सोलह गौतम बुद्ध नगर, सत्रह गाजियाबाद, अट्ठारह बागपत, उन्नीस शामली और बीस सहारनपुर। कुल बीस जिले हैं जो यमुना नदी के तट पर स्थित हैं उत्तर प्रदेश के। फिर एक बार देख लेते हैं, सहारनपुर, शामली, बागपत, सहारनपुर, शामली, बागपत, ये बॉर्डर है पूरा का पूरा। सहारनपुर, शामली, बागपत, गाजियाबाद, ये गाजियाबाद से भी लग रही है यहाँ, गाजियाबाद। चार, पांच गौतम बुद्ध नगर, छह अलीगढ़, सात ये मथुरा, आठ आगरा, नौ फिरोजाबाद, दस इटावा, ग्यारह औरैया, बारह जालौन, तेरह कानपुर, चौदह कानपुर नगर, पंद्रह हमीरपुर, सोलह फतेहपुर, सत्रह बांदा, अठारह कौशाम्बी, उन्नीस चित्रकूट और बीस आपके इधर प्रयागराज। टोटल बीस जिले हैं यमुना नदी के तट पर उत्तर प्रदेश के। अब हम बोर्ड पर इस चीज़ को पढ़ेंगे और वीडियो आपको नदियों की वीडियो मिलेंगी बहुत जल्दी। वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए अगर अच्छा लगा हो तो। और चैनल की आपको सपोर्ट की ज़रूरत है। सुधार क्या क्या करने हैं मुझे जानता हूँ मैं, कुछ वॉल्यूम में सुधार करना है, क्वालिटी में सुधार करना है, वो धीरे धीरे होता रहेगा। अभी आपकी ज़रूरत है मुझे, चैनल को सपोर्ट करिए प्लीज़, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब होगा चैनल तो उसकी ग्रोथ होगी। पूरी वीडियो को आराम से आप देखिए। विवादित क्वेश्चन को ही उठाना मेरा एक उद्देश्य है, एकमात्र उद्देश्य नहीं कह रहा हूँ, एक उद्देश्य विवादित क्वेश्चन भी उठाना है, अच्छी किताबों के बारे में बताना है, कैसे पढ़ना है ये बताना है। और अबाउट में जाकर टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। धन्यवाद।